हेलो बच्चो कैसे हैं आप बच्चो आज हम पढ़ेंगे कक्सा साथ सामाजी का द्यान के अंतरगैत हमारे अतीद विशय का साथवाँ चैप्टर जन जातियां खाना बदोस और एक जिगे बसे हुए समधाए हम आपको बताएंगे इस पार्ट से सम्मंदित प्रस्नों के उत तर लेकिन उससे पहले आईए देख लेते हैं एक जलक इस पार्ट की ताकि आपको पार्ट अच्छे से समझ आ जाए तो चलिए शुरू करते हैं चैप्टर सेवन जन जातियां खाना बदोस और एक जिगे बसे हुए समधाए तो बच्चो आप देख रहें नहीं यहाँ प पार्ट जन जातियां खाना बदोस और एक जगे बसे हुए समधाए आप इस पार्ट को ध्यान पूरबग पढ़ें बच्चो आप यहाँ से भी पढ़ सकते हैं इस पार्ट को और अपनी पार्ट पुस्तक से भी लेकिन एक बार इस पार्ट को अच्छे से पढ़ लेंगे तो आपको इस पार्ट में बताए हुए प्रस्णों के उत्तर अच्छे से समझ आ जाएंगे तो देख रहें ना आप यहाँ पर यह है जन जातिया लोग कौन थे और इसके बाद आगे यहाँ पर आप जान सकते हैं कि यह कहां कहां बसे हुए थे किस परकार की इनकी ब्योस क्या था यह सब जानकरिया आपको इस पार्ट में मिलने वाली हैं तो इस पार्ट को एक बार आप ध्यान पूर्बग पढ़ लें उसके बाद हम आपको सीधे बताएंगे इस पार्ट से सम्मंदित प्रस्णों के उत्तर कुछ प्रस्ण इस पार्ट के अंदर से दी हुए है और कुछ पार्ट के अंत में पूछे गए हैं तो दोनों प्रकार के प्रश्णों के उत्तर हम आपको यहां पर दिखाने वाले हैं आप देख सकते हैं यहां पर बदलता समाज, नहीं जातियां और स्रेणियां किस प्रकार से यह बिक्सित हुई? यह सब जानकारी आपको यहां पर मिलने वाली हैं तो बच्चो यह देखें यहां पर नजदी से एक नज़र और इसके बाद यहां पर आप जो हैं इस पार्ट में पूरी जानकारी ले सकते हैं बच्चो आप अपनी पार्टे पुष्टक से भी पढ़ सकते हैं और यहां से भी इस पार्ट को पूरा पढ़ें तो इस प्रकार से यहां पर देख सकते हैं और इस पार्ट का यहां पर यह निश्कर से दिया हुए कि किस प्रकार से क्या कुछ हुआ क्या कुछ बदला और समाज जो है कैसे आगे आगे प्रगती करता गया इसके बाद यहाँ पर कुछ प्रसने आपके लिए जैसे यहाँ पर देख रहे हैं आप कल्पना करें और यहाँ पर मेल बिठाने के लिए है प्रसन फिर रिक्तास्तान है आपके और उसके बाद जो है समझें आईए समझें जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है अहोम राजे का प्रसाशन कैसे संगटी था यह सारे प्रसन जो है आपके लिए काफी इंपोर्टेंड है बच्चो और इनका उत्तर हम आपको यहाँ पर देने वाले हैं तो चलिए सुरू करते हैं और जान लेते हैं अब सीधे इस पाट से सम्मझें प्रसनों के उत्तर जिनें आप अपनी नोट बुक में नोट करेंगे और उन्हें अच्छे से याद भी कर पाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं इस पाठ के प्रस्न उत्तर बच्चो आप देख रहे हैं यहाँ पर सबसे पहले हम आपको बताते हैं यहाँ पर पाठ के अंत में यहाँ पर जूए है सबसे पहले हम आपको बताएंगे पाठ के आंतरिक प्रस्न यहाँ पर आप ध्यान दे बच्चो पार्ट का नाम हमारा है जन जातियां खाना बदोस और एक जगह बसे हुए समुदाए और हम आपको बता रहे हैं इस पार्ट के प्रस्न उत्तर सबसे पहले आंतरिक प्रस्न की बात करते हैं आंतरिक प्रस्न समझते हैं आप बच्चो आंतरिक प्रस्न होते हैं जो प्रस्न पार्ट में बीजबीज में पूछे जाते हैं थोड़ा सा पार्ट पढ़ा आपने उसके बाद कोई प्रस्न आता है फिर उसके बाद पार्ट सुरू हो जाता है तो पार्ट के बीजबीज में एक बहुत एक मानचित्र लेकर वे इलाके बताईए जहां जन जातिया लोग रहते या रहे होंगे और आप देख सकते हैं यह प्रस्ण आपको दिखाई देगा 92 यानि कि 92 नमबर पेज पर आप देख सकते हैं इस प्रकार का एक प्रस्ण आपको मिलेगा उत्तर क्या लिखेंगे आप उसका इस प्रकार से आप उसका उत्तर लिख सकते हैं उत्तर में लिखेंगे उप महाद्वीब में जन जातियों के निवासस्तान और लिकेंगे एक साइड में जन जाती एक तरफ राजिया देखरें ना आप यहां से जुए है इसके दो पार्ट हैं एक तरफ लिकेंगे जन जाती एक तरफ लिकेंगे राजिया और इस प्रकार से जैसे भील, कोली, ये कहां थे, महाराष्ट और गुजरात में, संथाल, उत्तरी पूर्वी, जारकन छेत्र और बंगाल में, नागा लोग, नागा लेंड में, खासी, मेगाले में, कोच, आसाम में, कोरागा, दक्षिन, महाराष्ट, उत्तरी, करनाटक में, खोंड जाती उडिसा में पाई गई कोयास 36 गड़ में और इसी प्रकार से गोंड गोंड जो थी मध्य परदेशों 36 गड़ की जाती है और महाराश्ट आंदर परदेश की भी और इसके बाद है दसवां वादागस और मारवार गे तमिलनाडु में जाटवास गुजरात में मुंडा जारखंड बंगाल में पाई गई और तेरवाएं यहां पर समास अरजुन बलूची लंगा जंजुः यह सब जातियां कहां पाकिस्तान में तो ध्यान दे बच्चो इस प्रकार से आप जो है इस प्रसन का उत्तर लिख सकते हैं पहले प्रसन का उत्तर इसके बाद का दूसरा प्रसन पता करें कि आज कल गाउं से सहरों तक अनाज ले जाने का काम कैसे होता है बंजारों के तोर तरीकों से यहां किन माईनों में विन्या समान है और यह प्रसन बच्चो आपको देखने को मिलेगा 95 नंबर पेज़ पर देख रहें आप यहां पर 95 नंबर पेज़ पर आप देख सकते हैं अपनी पाटे पुस्तक के और इसका उतर लिखेंगे आप उतर लिखेंगे आज कल गाउं से सहरों तक अनाज ले जाने का काम बैल गाडी घोडा गाडी बैसा गाडी ट्रैक्टेर खचर आदी से किया जाता है जबकि बंजारे अप अपने इस दूसरे प्रशन का उतर लिख सकते हैं इसके बाद बच्चों बात करते हैं यहाँ पर है तीसरा प्रशन और तीसरे प्रशन में पूछा गया है चर्चा करें कि मुगल लोग गोंड परदेश पर क्यों कब जाक करना चाहते थे और यह प्रशन आपको देखने को मिलेगा 99 यानि की 99 नमबर पेज पर आप इस प्रस्न को देख सकते हैं इसका उत्तर लिखेंगे बच्चो गोंडों का राजिया गड कटंगा था जो की एक समर्द राजिया था इस राजिया ने हाथियों को पकड़ने और दूसरे राजियों में उनका निरियात करने के ब्यापार में खासा धन कमाया मुगल गोंड राजिय की समर्दी को देखकर उस पर कबजा जमाना चाते थे जब मुगलों ने गोंडों को हराया तो उन्होंने लूट में बेस कीमती सिक्के और हाथी प्राप्त किये मुगलों ने राजिय का एक भाग अपने कबजे में ले देख सकते हैं और इसे याद करें बात करते हैं बच्चो चोथा प्रसने यहाँ पर आपके बिचार में मुगलों ने अहोम परदेश को जीतने का प्रियास क्यों किया और देख रहें ना आप यहाँ पर यह सो नमबर पेज पर यानि कि अपनी पार्टे पुस्तक के सो में मिला लिया उन्होंने कई अन्य जन जातियों को भी अपने अधीन कर लिया अहोमों ने एक बड़ा राज्य बनाया और इसके लिए पंदर सो तीस के दसक में ही इतने वर्सों पहले आगने अस्तरों का इस्तिमाल किया 1660 तक आते जाते यह उच्च इस तरीया बारुद और तोपों का निर्मान करने में सक्सम हो गए थे अहोम अपनी सक्ति और सामराज्य का विस्तार काफी तेजी से कर रहे थे इसलिए मुगलों ने अहोम परदेशों को जीतने का प्रियास किया तो इस प्रकार से आप जो बच्चों इस चोते प्रस्ण का उत्तर लिख सकते ह और इसे अच्छे से याद करें इसके बाद बात करते हैं बच्चों यहाँ पर अगला है यहाँ पर पाठ के अंत में पूछेगे प्रस्ण और उनके उत्तर तो जैसे मैंने आपको बताया था बच्चों कुछ प्रस्ण जो है पाठ के आंतरिक प्रस्ण होते हैं जो कि पाटके अंत में पूछेगे प्रस्नों के बारे में यह है आपके पाटके अंत में पूछे हुए प्रस्ने हैं जिने आप जो है जब आप अपना चैप्टर पढ़ेंगे पूरा चैप्टर पढ़ें उसके लास्ट में आप देखेंगे कुछ प्रस्ने हैं और वहाँ पर है इसका उत्तर दिखा देते हैं बच्चों, तो उत्तर में आप इस प्रकार से इनका मेल करेंगे, देखें उत्तर, उत्तर में गड़ के साथ आप लिखेंगे, यहाँ पर 84, टंडा के साथ कारवा, सर्मिक के साथ पाइक, और कुल के साथ खेल, सिफ सिंग के साथ, अहुम राज में, यहाँ पर देख सकते हैं आप कह, खह, और गह, और गह, यहाँ पर आप जो है, गह लिखेंगे, गह, तो यहाँ पर जो है, कह, गह, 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 और सबसे पहले यहाँ पर जो है, कह है आपके लिए, वर्गों के वीतर पैदा होती नहीं जाती हैं, आप देख रहें नही रिक्तस्तान ने अहोम लोगों के द्वारा लिखी गई एफियासी किरतिया थी इसी प्रकार से यहां पर गहे में भी जो है रिक्तस्तान ने इस बात का उले किया है कि गड़ कटंगा सत्तर जार गहुने गहे में हैं बड़े और टाकत वैर होने पर जंजातिं राजियों और यहाँ पर खाली अस्ताने दो जगे पे को भूमी अनुदान दी देख रहे न आप यहाँ पर तो इनका उत्तर क्या क्या लिखेंगे बच्चों आप उत्तर में लेकिंगे खैवाले में लिखेंगे स्रेणिया और खैवाले में बुरंजी गैवाले में अगवर तो इस प्रकार से आपके इस प्रस्ण का उत्तर हो जाएगा, इसके बाद बच्चों बात करते हैं, तीसरा प्रस्ण है यहाँ पर सही या गलत बताईए, तो यहाँ पर आपके लिए कैख है यहाँ पर जो एक कुछ प्रस्ण है आपके लिए, और इसमें आपको सही और गलत है कि क्या बात यहां पर सही कही गई है और कौन सी गलत है जैसे पहला है जनजातिय समाजों के पास समर्द वाचक परंपराएं थी और खहे उप महाद्वीप के उत्तर पस्चिमी भाग में कोई जनजातिय समुदाय नहीं था और गहें गोंड राजियों में अनेक नगरों को मिलाकर 84 बनता था और गहवाला आप देख सकते हैं गहवाले में क्या है बील उप महाद्वीप के उत्तर पूर्वी भाग में रहते थे तो इन में से इन चार बातों में से कौन कौन सी सही है और कौन कौन सी गलत यही आप यहां पर बताएंगे तो उत्तर में लिखेंगे पहली बात जो कहवाला है वो सही है दूसरा कहवाली बात गलत है और गहवाली गलत है और गहवाली भी गलत है तो इस प्रकार से पहला सही है बच्चो आप ध्यान दें यहां पर यह वाली सही है और बाकी यह गलत है यह भी गलत और यह भी गलत ठीक है बच्चो इसके किस तरह का विनिमे होता था यानि कि जो आपस में लेन देन करते थे खरीद फरोगत करते थे वो किस परकार से करते थे विनिमे का मतलब आप समझते हैं ना खरीद फरोगत यानि लेना देना जो होता था किस परकार से चलता था इनमे तो उतर लिखेंगे आप खाना बदोस, पसुचारकों और खेतियरों के बीच वस्तु बिनिमे होता था वस्तु बिनिमे पढ़ाओगा बच्चो आपने पिछली कक्साओं में वस्तु बिनिमे जानते हैं आप क्या होता है एक वस्तु के बद दे दूसरी वस्तु का लेना या देना वस्तु बिनिमे कहलाता है तो यहाँ पर बात कर रहे हैं हमकी जो पसुपालक थे और खाना बदोस जो लोग थे केतियर मजदूर थे या केतियर जो लोग थे उन सबी के बीच में जो बिनिमे होता था किस प्रकार से होता था वस्तु भी निमे द्वारा आज कल कैसा भी निमे होता है बच्चो मुद्रा भी निमे होता है ने मुद्रा के द्वारा पैसे से हम कोई चीज खरीडते हैं और बेशते हैं लेकिन पुराने समय में लोग एक वस्तु के बदले दूसरी वस्तु लेते थ तो इसे कहते थे वस्तु भी नहीं है जिसके तहट एक वस्तु को दे कर दूसरी वस्तु को प्राप्त करना होता था खाना बदोस चरवाहे अपने जानवरों के साथ दूर दूर तक घूमते थे उनका जीवन दूद और अन्यपप सुचारी उत्पादों पर निर्वर्ध था खाना बदोसी चरवाहे ग्रेस्तों से अनाज कपड़े वर्तन और ऐसी ही चीजों के बदले उन घी दूद दिया करते थे कुछ खाना बदोस रास्ते में पढ़ने वाले गाउं और नगरों में सामानों की खरीद परोगत भी करते थे तो आप बच्चो इस प्रसन को काफी अच्छे से पढ़ें और ध्यान दें काफी इंपोर्टेंट प्रसन ही आपका आप इसे याद करें इसके बाद बात करते हैं यहाँ पर आईए समझें और पांचों प्रसने अहों राज्य का परसासन कैसे संगट हित था उतर पांचों केंद्रिया क्रित हो चुका था नमबर दो अहों समाज कुलों में विवाजित था बाद में कुलों में एकता भंग हो गई और तीसरा प्वैंट लिखेंगे एक कुल यानकी खेल के निमंतर में प्राया कई गाउं होते थे किसान को अपने ग्राम समुदाय के खेल भी कह सकते हैं कुल का नाम ही आपर खेल दिया हुए इस प्रकार आप अपना उत्तर लिख सकते हैं इसके बाद बच्चों छटा प्रस्न है वर्ण आदारित समाज में क्या परिवर्तन आए तो उत्तर क्या लिखेंगे आप उत्तर इस प्रकार से लिखेंगे वर्ण आ लिखेंगे आप दूसरी और कई जातियां जन जातियों और सामाजिक समों को जाती विवाजित समाज में सामिल कर लिया गया उन्हें जातियों का दर्जा दे दिया गया तीसरा पॉइंट लिखेंगे ब्रामनों द्वारा सिल्पियों सुनार लोहार वढ़ई और राजमिस्त बात करते हैं बच्चों यहाँ पर यह आपका साथवा प्रस्न एक राज्य के रूप में संगटित हो जाने के बाद जन जातिय समाज कैसे बदला तो उत्तर लिखेंगे आप एक राज्य के रूप में संगटित हो जाने के बाद जन जातिय समाज में कई तरह के बदलाओ आए और इने पॉइंटों में लिखेंगे बच्चों आप नमबर एक जैसे आप लिख सकते हून, चंदेल, चालुक्या और कुछ दूसरी वंस परमपराओं में से कुछ पहले जनजातियों में आते थे और बाद में कई कुल राजपूत मान लिए गए धीरे-धीरे उन्होंने पुराने सासकों की जगे लेली बिसेस्ता किरसी वाले छेतरों में तो ध्यान दे बच्चों आप इस परकार से दूसरा प्वैंट लिखेंगे आप फिर आगे तो बच्चो यहाँ पर आप द्यान दे दूसरा पॉइंट है आपके लिए सासकों के रूप में राजपूत गौतरों के उद्य के उधारन को जनजातिय लोगों ने अनुसरन किया दीरे दीरे ब्राहमनों के समर्थन से कई जनजातियां जाती ब्योस्ता का हिसा बन गई लेकिन केवल परमुख जनजातिय परियार ही सासक बर्ग में सामिल हो सके तो देख रहें ने बच्चों आप और इसके बाद यहां पर अगला प्रस्न है बच्चों आईए विचार करें और यहां पर प्रस्न आट हुआ है क्या बंजारे लोग अर्थवियोस्ता के लिए मैतोपूर्ण थे तो उतर क्या लिखेंगे आप हाँ बंजारे लोग अलत्रनत काल में बंजारे नगर के बाजारों तक अनाज की डूलाई किया करते थे तीसरा पॉइंट लिखेंगे बंजारे बिविनी लाकों से अपने बैलों पर अनाज ले जाकर सहरों में बेजते थे और इसके बाद चोथा पॉइंट है बच्यों सेन अभियानों के दौरा वे मुगल सेना के लिए खाद्यानों की डुलाई का काम करते थे बंजारे किसी भी सेना के लिए एक लाख बेलों से अनाज्ड होते थे ठीक है बच्चो तो इस प्रकार से आप अपने इस आठ्वे प्रस्न का उत्तर लिखेंगे बात करते हैं नवा प्रस्न है बच्चो गों गोंड लोगों के इतिहास एवं अहोमों के इतिहास में कई मायनों में अंतर था जैसे फिर पॉइंट बना के लिखेंगे गोंड गोंड वाना परदेश की परमुक जन जाती थी जबकि अहोम ब्रह्म पुत्र घाटी में निवास करने वाली परमुक जन जाती थी नमबर दो गोंड यहां के मूल निवासी थे जबकि अहोम म्यामार किसे आकर वसे थे अगला पॉइंट है बचो तीसरा गोंड आगनी अस्तरों का प्रियोग नहीं जानते थे जबकि अहोम उचस तरिय बारूद और तोपों के निर्मान में सक समते चौथा गोंड वाना राजिय अहोम राज्य की तुलना में बड़ा था और अगला प्रसन है बच्चो गोंड इत्यास एबं अहोम इत्यास में सम만ता हैं तो यहांपर यह यह पहले प्रसन का उत्तर है बच्चो सा साथ आप ध्यान दें यहाँ पर क्योंकि यहाँ पर प्रस्ट में पूछा गया था कि गोंड लोगों का इतियास अहुमों की इतियास से किस मैनों में भिन था क्या कोई समानताएं थी तो यहाँ पर हमने आपको बताया कि किस प्रकार से इन दोनों में अंतर था और इसके बाद आप यहाँ पर जान लेते हैं कि इनमें क्या आपस में समानताएं थी तो उत्तर में यही पर भी आप भी जोए है इसे फिर से लिखेंगे कुछ पॉइंट बना कर कि गोंड इतियास और आहुम इतियास में कुछ समानताएं भी थी और और कौन-कौन सी थी यहाँ पर देख लेते हैं नंबर एक गोंड और आहुम दोनों ही जनजातियां थी नंबर दो दोनों ही जनजातियों ने अपने-पने सामराजिया स्ताफित किये थे इसके बाद तीसरा पॉइंट लेखेंगे बचो दोनों ही राज्यों को मुगलो ने पराजित किया ठीक है बचो तो इस प्रकार से आप अपने इस प्रस्न का उत्तर लेखेंगे नववा प्रस्न है यह और इसका उत्तर थोड़ा जो काफी लंबा है बचो तो इसको ध्यान प अध्याय में उल्ले की जनजातियों के इलाकों को चिनित करें किनित दो के सम्मन्द में यहां चर्चा करें कि क्या उनके जीवु का पारजन का तरीका अपने अपने इलाकों की भोगौलिक विशेष्थाओं और प्रियावरण के अनुरूप था तो यहां पर बच्यों आपक प्रियावरण के अनुरूप वो कैसे रहते थे तो इसका उत्तर बच्यों आप जोए स्वेहम लिखेंगे क्योंकि आपको एक मांचीतर बनाना है यह आपके लिए प्रस्नि जोए एक्टिविटीज से सम्मन दीता है इसी प्रकार 11 प्रस्नि भी है जिसका उत्तर आपको मन में मौझूदा सरकारी नीटियों का पता लगाएं उनके बारे में एक बहस का आविजन करें तो आप जो इसे अपने कक्सा में अन्य चात्रों के साथ जोए बैठ कर और जो बरतमान जो सरकारी नीटियां उनके बारे में बाचीत कर सकते हैं तो इसलिए इसका उत्तर भी आप स्वेम लिखेंगे और अगला है बच्चो बारों प्रस्न उप महाद्वीप में बर्तमान खाना वदोस पसुचारी समों के बारे में और पता लगाएं वे कौन से जानवर रखते थे वे प्रायक की निलाकों में जाते रहते थे तो यहां पर भी बच्चो आपको इस प् प्रिशानी ना हो तो आप ध्यान दे बच्चो आज हम पढ़ रहे थे ककसा साथ हमारे अतीत का जो है सातुवा चैप्टर जन जातियां खाना बदोस और एक जिगह बसे हुए समुदाए हमने आपको बताए इस पार्ट से समधित प्रस्नों के उत्तर बच्चो जिनके पास पुस्तक है वो अपने पार्टे पुस्तक से इस पार्ट को अच्छे से पहले पढ़ ले और जिनके पास नहीं है वो इस वीडियो के माद्यम से भी इस पार्ट को पूरा समझ ले एक बार बच्चो इसके बाद मिलते हैं अगले अध्याय में चैप्टर एट में तब तक के शूब हो बच्चो आप जोए ध्यान पूर्वक अपनी नोट उग में इन सारे प्रस्णों को नोट कर लें